हेलो बच्चों, कक्षा आठवीं के जितने छात्र हैं उन सभी के लिए एकदम बहुत ही ज़्यादा खुशखबरी वाली वीडियो होने वाली है ये, क्योंकि आप लोगों का जो इंग्लिश का जो सबसे टफ पेपर होता है हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए, उनके लिए लेकर आ चुके हैं हम। जी हाँ, बिल्कुल रियल पेपर, पूर्णांक होने वाला है साठ नंबर का पूरा पेपर आप लोगों को इस वीडियो में देखने को मिलेगा। सेट ए होने वाला है, आपका कौन सा सेट ए आता है जल्दी से कमेंट कर दीजिए, क्योंकि हमने हिंदी और मैथ के बिल्कुल रियल पेपर दिए तो मैथ के पेपर तो हमारे जो थे बच्चों डिलीट हो गए थे, ठीक है, तो इसीलिए आप लोग देख सकते हैं हमने हिंदी का भी पूरा रियल पेपर दिया था। और हाँ, जो है कभी कभार जैसे हमारी मैथ की वीडियो जो थी वो डिलीट हो गई थी, इसलिए हमने बना लिया अब अपना एक WhatsApp ग्रुप। तो WhatsApp ग्रुप में जल्दी से आप लोग ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि WhatsApp ग्रुप में क्या रहता है, हम लोग जो है पूरी तरीके से अपनी ये जो पीडीएफ वगैरह रहती हैं वो ईजिली शेयर कर सकते हैं आप लोगों से। तो जल्दी से जाकर पर्सनली WhatsApp ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन आप लोगों को मिल जाएगी। तो सबसे पहले हमारे ये आते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पाँच नंबर के, When did Kanha National Park come into exist, ठीक है, पूरा का पूरा पेपर होने वाला है, अच्छे से समझाऊँगा, फिर आप लोगों को क्या करना है हाँ, इनका सॉल्यूशन भी बताऊंगा। पूरी ऑल इन वन वीडियो होने वाली है, इसलिए चिंता करने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को, ठीक है। तो हमारा क्या है सबसे पहला क्वेश्चन कि कान्हा नेशनल पार्क कब एग्जिस्टेंस में आया था, मतलब तो ये हो जाएगा आप लोगों का आंसर। पहले तो बी वाला ये शायद आंसर, रुकिए, हाँ, तो कान्हा नेशनल पार्क आप लोगों को बताना है। फिर भोला के पापा क्या करते थे, तो वो थे एक फार्मर, ठीक है, who help Bhola to sow wheats, तो भोला, भोला की हेल्प किसने की, नो बडी, किसी ने हेल्प नहीं की। All his friend want to play, कहाँ पर प्ले करना चाहते थे, play with Bhola, eat halwa, help Bhola sow wheats. तो आप लोगों को बताना है, ठीक है, इसमें आंसर, तो ईट हलवा, आप लोगों का आंसर क्या हो जाएगा इसमें, सी वाला ईट हलवा। एंड फिर आता है what is the opposite of shout, तो शाउट का अपोजिट क्या होता है, तो विसल, ठीक है, आप लोगों का यहाँ पर आ जाएगा विस्पर, ठीक है। एंड अब आप लोगों का यहाँ पर हमने पूरे करवा दिए आप लोगों के एमसीक्यूज पाँच नंबर के, आप लोग पाँच नंबर हमने पूरे कंफर्म करवा दिए। अब आते हैं अपने फिल इन द ब्लैंक पर, पाँच नंबर के फिल इन द ब्लैंक होने वाले हैं। द ज्वेलर वॉज, ज्वेलर कौन था, तो आप लोगों का हो जाएगा अंडर ग्रे ग्रेटफुल, ठीक है, अनग्रेटफुल, ठीक है, यहाँ पर आप लोग लिख देंगे अनग्रेटफुल, अनग्रेटफुल, ओके। आंसर आप लोग लिख लीजिए। देव विजिट कान्हा किसली वॉज हिज, तो क्या था, तो वेरी एक्साइटेड। जब देव ने कान्हा नेशनल पार्क विजिट किया तो वो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड था। राजा वर्मा वॉज, राजा वर्मा कौन थे, तो राजा वर्मा कौन थे हमारे एन आर्टिस्ट, जी हाँ, राजा वर्मा आर्टिस्ट थे। पूरे सॉल्यूशन के साथ वीडियो बना रहे हैं तो चिंता की ज़रूरत नहीं है। इंग्लिश जैसे टफ पेपर में आप लोगों को टॉप कराने की हमारी जिम्मेदारी है। तो अब आप लोगों को भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने की जिम्मेदारी आपकी जाती है और WhatsApp ग्रुप को ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा।
चलिए अब आ जाते हैं the rhyming word, the rhyming word of made is, मतलब राइमिंग वर्ड किससे मेड करता है, तो आप लोगों का सैड वेड लेड, ठीक है। तो सेड मतलब हमें क्या करना था, एक राइमिंग वर्ड लिखने थे तीन ठो जो राइम करते होंगे, तो सैड वेड लेड, ठीक है। तो ये राइम कर रहे हैं आपस में, ओके। राइम मतलब जो एक से दूसरे में तुकबंदी हो, okay. The puzzle of mouses, तो पजल ऑफ माउसेस माइस, ठीक है, माइस, ठीक है, सॉरी प्लूरल ऑफ माउस, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों का हो जाता। अब आते हैं वेरी शॉर्ट आंसर, तो आप लोगों की होंगे कितने, तो 14 तक आप लोगों के हैं, 16 तक आप लोगों के वेरी शॉर्ट आंसर चलेंगे। तो शायद यहाँ पर 16वां वाला क्वेश्चन ऐड नहीं हुआ है, तो आप लोगों को चिंता करने की जरूरत नहीं है। 16 वाला क्वेश्चन वो जो होगा आप लोगों का 15 और 16 जो है आप लोगों का जो है WhatsApp GROUP पर अपलोड कर दिया जाएगा, तो आप लोगों को उसकी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी पूरा पेपर रियल होने वाला है, यही आप लोगों को देखने को मिलेगा पेपर में कल के। चलिए तो सबसे पहले देख लेते हैं who went Tenali Rama helps. तो सबसे पहले a person who loves money and hate spending it's called miser. Miser means is a person who hold wealth and spend as a little money as possible. Howard saviour gather, तो मतलब एक हिसाब से हम कहना चाहते हैं तो जो होगा आप लोगों का मिसर, जो होता है आप लोगों का कंजूस होता है एक टाइप का, ठीक है, आप लोगों का। एंड आप लोगों का तेनाली रामा वाला आंसर यहाँ पर मैं बता दूँ तो आप लोगों का ये हो जाता है आंसर, ठीक है। एंड फिर आप लोगों का आता है नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आ, यहाँ पर है, ठीक है। तो आप लोगों का यहाँ पे आता है what do we wish for another change, तो यहाँ पर आप लोग देख लीजिएगा। एंड यहाँ पर आंसर, सॉरी, तो आंसर की पीडीएफ जो आप लोगों को रहेगी वो मिलेगी हमारे WhatsApp GROUP पर। तो सबसे पहले क्वेश्चन देख लेते हैं वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस के। तो ये है, तो one who save other is called, मतलब कौन कहलाता है, एक को हम सेव करें। तो ये जो है बच्चों जो सॉल्यूशन है आप लोगों का वो सेट ए का जो है, सेट ए वाले बच्चों के लिए सॉल्यूशन जो है, तो ये जो सॉल्यूशन इस पीडीएफ में ऐड है वो सेट बी का सॉल्यूशन है। और आप लोग चिंता मत कीजिए, देखिए ये सेवियर कौन कहलाता है, तो यहाँ पर क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलेगा कि one who save other is called saviour, ठीक है। Who does is a distorted meaning, तो यहाँ पर आप लोगों का हो जाएगा। एंड ये आप लोगों के हो जाते हैं, पूरे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो हाँ ये हो जाता है ग्यारहवीं वाले का आंसर। ये ग्यारहवीं वाले का आंसर है कि तेनाली रामा हेल्प, ठीक है, the elder of town फील्डली जो स्पीक फॉर तेनाली रामा से उन्होंने uh, क्या मदद की गुहार लगाई। तेनाली रामा ने जो है उनकी मदद भी की, वो जो थे एक आर्टिस्ट थे तो उनकी जॉब लगवा दी, ठीक है। तो आ, इस प्रकार से आप लोगों के आंसर हो जाएंगे। एंड सिस्टमेटिक आंसर चाहिए तो आप लोग जल्दी से लाइक कर दीजिए और जल्दी जल्दी से अपने जो है डिस्ट्रिक्ट का नाम कमेंट कर दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर आते हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, जो very short answer type question से थोड़ी से बड़े होते हैं, तीन नंबर के होने वाले हैं। तो write a short note on, आप लोगों को यहाँ पर लिखना है शॉर्ट नोट जो दिया गया है, तो इस पर हम देख लेते हैं आंसर। तो ये रहा आप लोगों का शॉर्ट नोट, आप लोगों का भगोरी हट, ठीक है, भगोरिया हट पर आप लोगों को क्या करना है, शॉर्ट नोट लिखना है। तो ये लिख सकते हैं आप लोग, ये देख लीजिएगा। The weekly market a week before Holi is a Bhagoria Haat, the villager dance apply, तो यहाँ पर face relative friend offer sweet snacks ice candies etcetera. और चिल्ड्रन जो रहते हैं इंजॉय करते हैं, स्विंग करते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों का ये आंसर हो जाएगा सत्रहवें वाले का। और अब अठारहवां वाला क्वेश्चन देख लेते हैं कि when did Tenali Rama invite the king, the queen and some countries his house, ठीक है। तो आप लोगों का इसका आंसर क्या हो जाएगा अठारहवें वाले का, तो ये हो जाएगा। आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ओके। यहाँ पर आप लोग स्क्रीन, तो ये हो गया आप लोगों का अठारहवां वाला क्वेश्चन। एंड ये उन्नीस में डायरेक्ट डायरेक्ट आप लोगों को सॉल्यूशन दिखा देता हूँ। What are the colours of balloon में, तो ये उन्नीसवां वाले का सवाल है, आप लोगों के पास पेपर तो होगा। ये उन्नीसवें वाले का रहा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और ये बीसवें वाले का रहा, the bird told to tree the tree told me, तो यहाँ पर ये बीसवें वाले का रहा, यहाँ से यहाँ तक आप लोग देख लीजिए। और ये इक्कीसवें वाले सवाल का रहा, द थीफ टू और जो रैन अवे, ठीक है। और ये बाईसवें वाले का आंसर रहा, ठीक है। और तेईसवें वाले का आंसर आप लोगों का क्या है, तेईसवें वाले क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है write an application to head master for two day leaves you are going to attend brother marriage. तो इसकी एप्लीकेशन तो सब लोग लिख सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा इजी है। एंड फिर आता है चौबीसवां वाला, तो फाइव सेंटेंस अबाउट मिसर टू, तो हमें फाइव सेंटेंस लिखने हैं मिसर पे, तो ये लिख सकते हैं the poor man want much miser everything, तो ये हमने पांच लिख दिए, ठीक है। तो ये पांच पॉइंट लिख दिए, इनका स्क्रीनशॉट लिख सकते हैं। एंड ये पच्चीसवां वाला रहा, पच्चीसवें वाले में हमें बताना है कि इस पिक्चर को देखना है और हमें इन तीन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। तो क्या कर रहा है आप लोगों का, तो ये रहे पूरे के पूरे आंसर। तो देखिए पहले में आ रहा है कि वो व्यक्ति क्या कर रहा है, वुड कटिंग कर रहा है, ठीक है। और दूसरी चीज़ आप लोगों से क्या पूछ रही है, इस cutting tree is good for environment, तो ये तो सबको पता हो जाएगा। No, write three sentence of benefit of trees, तो यहाँ पर हम तीन सेंटेंसेस लिख देंगे बेनिफिट ऑफ ट्रीज पे कि tree trees are very importance for environment हमारे ह्यूमंस के लिए। Without tree we can not imagine about life. तो इस प्रकार से आप लोगों का हो जाएगा ये तीन सेंटेंस। एंड ये रहा छब्बीसवां वाला क्वेश्चन, हमें सेव वाटर पे एक पैराग्राफ लिखना था, तो ये रहा आप लोगों का सेव वाटर पे एक पैराग्राफ की there is no life without water, water is only important for human being but in the entire ecosystem without water there is no existence. ठीक है, इस प्रकार से आप लोग लिख देंगे। और ये आप लोगों का इंग्लिश के पूरे रियल पेपर का full solution हमने अपने चैनल पर अपलोड कर दिया है और इसकी पीडीएफ अगर आप लोग चाहिए है तो आप लोग इसकी पीडीएफ जाकर डाउनलोड कर सकते हैं हमारे WhatsApp ग्रुप से। WhatsApp ग्रुप की लिंक मिल जाएगी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन पर। यहाँ तक वीडियो देख लिए तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।